एक तरफ अमीर बिजनेसमैन की बेटी थी और दूसरी तरफ साधारण से आमदनी वाले परिवार का बेटा था। लड़की हिंदू थी और लड़का क्या था उसके नाम से ही जान लीजिए, Rizwan और रहमान और Priyanka Todi. इनकी Love Story हर लिहाज से फिल्मी है, लेकिन इसकी एंडिंग हैप्पी नहीं हुई। कोलकाता की बात है, पढ़ाई के बाद Rizwan एक प्राइवेट एकेडमी में कंप्यूटर ग्राफिक्स पढ़ाने लगे। उसके स्टूडेंट्स में से एक थी Priyanka Todi. Lux Industries के मालिक अशोक तोड़ी की बेटी पढ़ते पढ़ाते Rizwan के करीब आ गई थी। दोनों में प्यार हुआ, दोनों ने शादी का फैसला भी किया, लेकिन पैसे और धर्म की दीवार के होते हुए इनकी शादी कैसे हो जाती। कोई और रास्ता नजर ना आने पर Rizwan और Priyanka ने 18 अगस्त 2007 को गुपचुप शादी कर ली। दोनों ने शादी स्पेशल मैरिज एक्ट में रजिस्टर करवाई। शादी के बाद Priyanka अपने पिता का महल छोड़कर Rizwan के छोटे से घर आ गई। पिता अशोक तोड़ी को जब ये पता चला तो रिश्तेदारों के साथ वो बेटी के ससुराल पहुंचे और बेटी के पैर पकड़कर बोले कि नाक कट जाएगी, मेरी इज्जत बचा लो, मैं किसी Rizwan को अपना दामाद नहीं बना सकता, किसी भी सूरत में नहीं। फिर Priyanka और Rizwan ने पुलिस को चिट्ठी लिखकर पूरा मामला बताया और हिफाजत मांगी। चिट्ठी में लिखा था कि कुछ लोग हमारे घर पर आकर हमें डरा रहे हैं, कह रहे हैं कि अगर हम साथ रहे तो हमें इसकी सजा भुगतनी होगी। India टुडे के मुताबिक ये उदाहरण था इंडियन पुलिस के करप्ट नेचर का, जहां कोलकाता पुलिस को लॉ के मुताबिक Priyanka Rizwan की मदद करनी थी, लेकिन वो अशोक तोड़ी के साथ मिल गई। पुलिस वालों ने Rizwan को उल्टा डराना शुरू किया और Priyanka से कहा कि वो अपने पिता के घर लौट जाए। India टुडे की रिपोर्ट के मुताबिक इल्जाम है कि डीसीपी अजय कुमार ने Rizwan से कहा था कि अगर वो अरेस्ट नहीं होना चाहता है तो एक हफ्ते के लिए Priyanka को उसके पिता के पास भेज दे। तो वहीं 8 सितंबर को Priyanka को खबर मिली कि पापा बीमार हैं। बेटी का दिल ठहरा, वो घर आ गई। लेकिन इससे पहले Priyanka के अंकल अनिल ने एक बॉन्ड साइन करके Priyanka और Rizwan को दिया, जिसके बाद ही Priyanka मायके गई थी। इस बॉन्ड के मुताबिक एक हफ्ते में Priyanka को Rizwan के पास वापस लौटना था, लेकिन साजिश पहले से ही तैयार थी। घर वालों ने उससे फोन छीन कर उसे दूर भेज दिया। किसी तरह Priyanka ने Rizwan को फोन किया, पूरी बात बताई और कहा कि मेरा इंतजार करना मुझे भूलना मत, चाहे महीनों लग जाएं, चाहे साल लग जाएं, लेकिन तुम मुझे भूलना मत। Rizwan ने वादा किया कि मैं पूरी जिंदगी तुम्हारा इंतजार करूंगा। यह आखिरी मौका था जब दोनों ने एक दूसरे की आवाज सुनी। उसके बाद वो कभी नहीं मिले। वहीं Rizwan इधर उधर मदद तलाश रहा था। 19 सितंबर को Rizwan ने association for protection of democratic rights को एक चिट्ठी लिखी, जिसमें लिखा था कि मैं भारत का एक संजीदा और ईमानदार नागरिक हूं। मैंने हमेशा संविधान की इज्जत की है। अडल्ट होने के नाते हमने कानून के रास्ते जाकर एक दूसरे से शादी की है। प्लीज मुझे मेरी बीवी से मिलाने में मदद कीजिए। ये चिट्ठी भेजने के 2 दिन के बाद 21 सितंबर को Rizwan मृत पाया गया। उसकी बॉडी एकदम साफ सुथरे कपड़ों में मिली। सिर के पीछे बस एक छोटी सी चोट थी, बाकी सब साफ था। मगर यहाँ तो पुलिस जैसे पहले से ही तैयार बैठी थी मामले को दबाने के लिए।
इस केस ने पूरे कोलकाता को गुस्सा दिला दिया। प्रदर्शन हुए और उस समय सीएम रहे बुद्धदेव भट्टाचार्य पर निष्पक्ष जांच कराने का जबरदस्त दबाव था। इस दबाव में अशोक तोड़ी अरेस्ट भी हुए, लेकिन फिर जमानत पर छूट गए। उस समय कोलकाता पुलिस कमिश्नर प्रसून मुखर्जी थे। Rizwan की मौत के बाद ऐसे हालात बने कि पुलिस को डिफेंसिव होना पड़ा। सवाल थे कि पुलिस ने Priyanka Rizwan का साथ क्यों नहीं दिया और Priyanka पर घर लौटने का दबाव क्यों बनाया। India टुडे की रिपोर्ट के मुताबिक प्रसून मुखर्जी बोले कि बेटी को वापस बुला रहे पिता अशोक तोड़ी की मदद करना पुलिस का फर्ज था। प्रसून ने कहा कि 23 साल तक उन्होंने Priyanka को पाला है, उसकी देखभाल की है। एक सुबह अगर परिवार को पता लगता है कि उनकी बेटी घर छोड़कर किसी अनजान लड़के के साथ जिंदगी बसर करने चली गई है तो माँ बाप ये मंजूर नहीं कर सकते हैं। प्रसून के इस बयान से लोगों का गुस्सा और ज्यादा भड़क गया। दबाव में प्रसून और पुलिस विभाग के चार सीनियर अधिकारियों को हटा दिया गया। Rizwan की मां की अपील पर केस सीबीआई को दे दिया गया। सीबीआई में भी केस हत्या के लिए उकसाने का बनाया गया। Rizwan के परिवार का आरोप था कि उनका बेटा कायर नहीं था, उसके साथ गलत Priyanka के घर वालों ने किया है। तो उधर Priyanka कुछ दिन चुप रही, लेकिन जब बोली तो अपने परिवार के खिलाफ कुछ भी नहीं बोली। Priyanka ने कहा कि Rizwan अपने परिवार से परेशान थे। Priyanka ने Rizwan के भाई रुकबान और एक दोस्त पप्पू पर उंगली उठाई। उसने पुलिस द्वारा खुद पर दबाव बनाने की बातों से भी इनकार कर दिया। Priyanka के मुताबिक रुकबान ने उसके परिवार के बारे में बहुत कुछ झूठ बोला था। Priyanka की बातों पर Rizwan की मां किश्वर और रुकबान ने ऐतराज जताया। जांच चली तो केस हाईकोर्ट पहुंचा। Rizwan की मां किश्वर ने याचिका डाली कि उनके बेटे की हत्या हुई है और अशोक तोड़ी ने Rizwan को धमकाया था। तो वहीं जवाब में अशोक तोड़ी ने एफिडेविट दिया कि Priyanka और Rizwan की शादी हुई ही नहीं थी और पुलिस ने साठगांठ का आरोप भी नकार दिया। तो वहीं जब ये केस हाईलाइट में था तभी India टुडे की एक रिपोर्ट और सामने आई थी, जिसके मुताबिक अशोक तोड़ी ने छोटे मोटे कारोबार से शुरुआत की थी। नब्बे के दशक में उन पर क्रिकेट सट्टेबाजी के रैकेट में शामिल होने के आरोप लगे थे, लेकिन कोई केस भी दर्ज नहीं हुआ था। ये भी कहते हैं कि जब प्रसून मुखर्जी बंगाल क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष पद का चुनाव लड़ रहे थे तो फंडिंग अशोक तोड़ी ने की थी। इस मामले में क्रिकेटर सौरव गांगुली के बड़े भाई स्नेहाशीष गांगुली का नाम भी सुनाई दिया था। उनकी अशोक से अच्छी जान पहचान बताई जाती है। उधर Priyanka अपने परिवार के साथ रही, कई बार पब्लिक प्रोग्राम्स में भी दिखी और अक्सर दिखती रहती हैं। अवार्ड फंक्शंस में भी नजर आती हैं। वो अब परिवार के बिजनेस में हाथ बटा रही हैं। 2010 में कोलकाता हाईकोर्ट ने सीबीआई से इस मामले में केस दर्ज करने के लिए कहा था। अशोक तोड़ी के अलावा उनके भाई प्रदीप, रिश्तेदार अनिल और Rizwan के दोस्त मोइनुद्दीन हत्या के लिए उकसाने का केस चलता रहा। केस में कुछ पुलिस वालों के नाम भी हैं। अभी इस केस में फैसला नहीं आया है। वैसे भी हमारे देश में तो बरसों बरस, दशकों दशक केस कोर्ट में चलते ही रहते हैं, तो शायद 100, 200, 300 साल में तो ये केस सुलझ ही जाएगा। फिलहाल आपको बता दूं कि इस वीडियो में दी गई सारी जानकारी India टुडे की रिपोर्ट में अवेलेबल है। साथ ही इसके ऊपर स्टार प्लस का एक शो था Satyamev Jayate, वहां भी बात की गई है। जल्द ही फिर मुलाकात होगी आप सभी से एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।